एक मूवमेंट जम्मू कश्मीर में देखने को मिल रही है, जिस मूवमेंट में पहाड़ी तबके के लोग ST status की डिमांड रख रहे हैं। लेकिन दो सवाल जो इस मांग को देखकर सामने आते हैं वो ये कि अभी क्यों, और साथ ही में कि क्या पहाड़ी कम्युनिटी सच में डिजर्व करती है कि उसे ST status मिले। इसी पर बात करने के लिए मेरे साथ Amit Sharma हैं, जो कि पहाड़ी कम्युनिटी से ही बिलोंग करते हैं, एक्टिविस्ट हैं, लॉ स्टूडेंट हैं, इन्हीं से जानते हैं। तो अमित जी, सबसे पहले यही कि इस समय ये जो मांग उठ रही है, इस समय ही क्यों? पहले भी हुआ है कि बार बार मांग उठी है, उसके बाद the movement dies down, लेकिन अब दोबारा से ये बात जो है वो आ चुकी है कि पहाड़ी तबके के लोग कह रहे हैं कि हमें ST status मिलना चाहिए। तो क्या ये टाइमिंग भी सिग्निफिकेंट है?
Thank you so much Pallavi ji for having me. देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये मूवमेंट जो है ये आज की नहीं है। पिछले 40 साल से जो है पहाड़ियों की एक लॉन्ग पेंडिंग डिमांड जो है वो शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस की है। और पिछले 40 साल से जो पहाड़ी तबका है, जो पहाड़ी ट्राइब है जम्मू कश्मीर में, उसका एक संघर्ष चल रहा है ST status के लिए। बार बार जितनी भी सरकारें आई, उन्होंने बार बार जो है वो भारत सरकार को रिकमेंड भी किया है कि पहाड़ियों को शेड्यूल्ड ट्राइब का स्टेटस दिया जाए। देखिए, मैं बताना चाहता हूं कि 1989 में जो है जम्मू कश्मीर सरकार ने पहाड़ी एडवाइजरी बोर्ड की जो है वो जम्मू कश्मीर में स्थापना की थी, जस्ट इसलिए कि जो अंडर प्रिविलेज्ड पहाड़ी कम्युनिटी है, जो सोशली एडुकेशनली बैकवर्ड है, जो मेन स्ट्रीम से कटी हुई है, जो जियोग्राफिकल आइसोलेशन में रहती है, जो प्रिमिटिव ट्रेट्स को जो है वो कंबाइन करती है, ये जो कम्युनिटी है इसको जो है अपलिफ्ट किया जाए, क्योंकि ये बाकी समाज से पीछे होकर रह गई थी। उसको अपलिफ्ट करने के लिए एक पहाड़ी एडवाइजरी बोर्ड की स्थापना की गई, जिसका एक लिमिटेड एरिया ऑफ स्फेयर था और वो आज भी जो है वो हमारे बच्चों को जो है स्कॉलरशिप और इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो मिल रही हैं। उसके बाद 91 में जो है, 1991 में भारत सरकार ने जब लगभग जम्मू कश्मीर के छः एथनिक ग्रुप्स, जिसमें गुज्जर्स, बकरवाल्स, गद्दीस, सिप्पीज, बल्टीज और ये कुछ लोग जो हैं वो आते थे, उनको शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस ग्रांट किया। इन the same condition में आपको बताना चाहूँगा कि जो पहाड़ी कम्युनिटी है वो भी सेम फीचर्स जो है वो कंपराइज करती है।
तो उन्हें ST status उस समय क्यों नहीं मिला?
मैं वही आपको बता रहा हूँ कि वही सबसे बड़ी डिस्क्रिमिनेशन जो है वो हमारे साथ पिछले 40 साल से चल रही है। 91 में जो है वो सेम कंडीशन में पहाड़ी कम्युनिटी भी रह रही थी, सेम जियोग्राफिकल आइसोलेशन जो है उसमें वो रह रही थी, सेम सोशल एजुकेशनल और political कंडीशन जो है वो पहाड़ी की सेम थी as compare to Gujjars, Bakarwals, Gaddis and Sippis. लेकिन उस समय जो है वो पहाड़ी कम्युनिटी को डिस्क्रिमिनेट कर कर जो बाकी जो हैं पाँच छः मैंने आपको ग्रुप्स बताए उनको रिजर्वेशन दी गई। तब से जो है हमारा एक लंबा संघर्ष जो है वो चल रहा है शेड्यूल्ड ट्राइब कम्युनिटी के लिए, शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस के लिए। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बेसिकली आज क्वेश्चन उठता है कि ट्राइब है कौन।
Who we
फिलहाल सवाल ये है कि इस समय क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग ये भी सवाल खड़े कर रहे हैं कि अब क्योंकि फाइनली गुज्जर बकरवाल तबके के लोगों को, शेड्यूल ट्राइब लोगों को, शेड्यूल कास्ट लोगों को political रिजर्वेशन मिलने वाली है, तो इस political रिजर्वेशन का ही नतीजा है कि ये डिमांड उठ रही है पहाड़ी कम्युनिटी की तरफ से कि अब हमें भी ST status दिया जाए, क्योंकि आप नहीं चाहते कि ये जो बाकी कम्युनिटीज हैं इनकी political एम्पावरमेंट हो जाए। क्या इसमें कितनी हकीकत है?
देखिए, उसका एक एस्पेक्ट ये भी है, इस पे मैं बाद में आऊँगा, लेकिन मैं पहले आपको बताना चाहता हूँ कि जब से उन लोगों को शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस मिला, तब से हमारी ये जो एक मूवमेंट है ये खड़ी हुई है। और उसके बाद जितनी भी सरकारें आई हैं, बार बार उन्होंने रिकमेंड किया है। उसके बाद जो है एक पीरज़ादा मोहम्मद अमीन कमेटी जो है, एक्सपर्ट कमेटी जो है वो जम्मू कश्मीर की सरकार के अंदर कॉन्स्टिट्यूट की गई। उस समय शायद उमर अब्दुल्ला की गवर्नमेंट थी। और एक्स, उस एक्सपर्ट कमेटी में जो पीरज़ादा मोहम्मद अमीन साहब हैं वो सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट के एचओडी थे जो है कश्मीर यूनिवर्सिटी के, और एक मेंबर जम्मू यूनिवर्सिटी से लिया गया और एक बनारस यूनिवर्सिटी से लिया गया। उस कमेटी की अगर आप फाइंडिंग्स देखेंगे तो वहाँ पर भी ये सीधे साफ तौर से बताया गया है कि पहाड़ीज जो हैं जम्मू कश्मीर के, they are having different ethnic character, जो है उनका एक डिस्टिंक्ट एथनिक और लिंग्विस्टिक करेक्टर है, और जो ट्राइब के ट्रेट्स हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 341 में डिफाइंड है उसको ये कंप्राइज करते हैं, इनको जो है वो शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस दिया जाना चाहिए। तब से हमारी मांग है और तब से हम एक डिस्क्रिमिनेटेड कम्युनिटी हैं। और उसके बाद जो सबसे कंक्रीट स्टेप मैं कहूँगा कि पहाड़ी कम्युनिटी को लेकर जो है वो जम्मू कश्मीर में हुआ है, वो चार परसेंट रिजर्वेशन जो बीजेपी और पीडीपी की गवर्नमेंट में पहाड़ियों को दी गई है एजुकेशन सेक्टर में और गवर्नमेंट जॉब्स में चार परसेंट रिजर्वेशन Paharis को दी गई है। मुझे बताइए कि अगर Paharis के अंदर ट्राइबल ट्रेट्स ना होते, Paharis जो हैं वो जियोग्राफिकल आइसोलेटेड जो एक ट्राइब की एक बेसिक डेफिनेशन है, अगर उसमें फॉल ना करते तो मुझे बताइए पहाड़ी एडवाइजरी बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट करने का क्या मतलब था? पहाड़ियों को चार परसेंट रिजर्वेशन देने का क्या मतलब था?
क्या शायद मकसद यही था कि आप ST status की डिमांड छोड़ दें, आप इन्हीं में खुश हो जाएं?
देखिए, आप पहाड़ी एडवाइजरी बोर्ड की भी अगर आप एक जो डिस्क्लेमर डिस्क्लेमर है जो उनकी बुकलेट का अगर आप पढ़ेंगे तो उसके लास्ट में ये लिखा गया है कि we have demanded we we have demanded scheduled tribe status from the government of India in future. जो है हम डिमांड करते हैं, क्योंकि पहाड़ी एडवाइजरी बोर्ड जो है उसका एरिया ऑफ स्फीयर इतना बड़ा नहीं है कि जो अंडर अंडर प्रिविलेज जो डाउन ट्रॉडन पहाड़ी कम्युनिटी है उसको अपलिफ्ट किया जाए, ठीक है। और उसके बाद ये चार परसेंट जो रिजर्वेशन है ये for the time Jammu Kashmir की सरकार ने दी है, जब तक हमें ST status मिलता तब तक के लिए जो हम लोग बैकवर्ड थे एजुकेशनली सोशली उनको थोड़ा सा अपलिफ्ट करने के लिए जो है वो चार परसेंट रिजर्वेशन दी गई है। हमारा लास्ट और हमारी आखिरी सीढ़ी जो है वो शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस है।
देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो पहाड़ी लोग हैं, ये लाइन ऑफ कंट्रोल, जिस तरीके से हम बीएसएफ को India's first line of defence कहते हैं, उसी तरीके से जो पहाड़ी लोग हैं, ये मैं कहूँगा कि first line of defence of LOC हैं, ठीक है। ये जो पहाड़ी लोग हैं, सेम कंडीशंस आप देखिए, सेम कंडीशंस जो गुज्जर और बकरवाल हमारे भाई जिन कंडीशंस में रहते हैं, उन सेम कंडीशंस में जो हैं वो Paharis भी रहते हैं।
लेकिन अगर सर्वेज की मानी जाए, बहुत सारे सर्वेज जो कंडक्ट भी किए गए जम्मू कश्मीर में अलग अलग कम्युनिटीज़ को लेकर, पॉपुलेशंस को लेकर, मालूम ये चलता है आज भी अगर आप देखें कि लिटरेसी रेट कितना है गुज्जर बकरवाल तबके के लोगों में, पहाड़ी के लोगों में, तो गुज्जर बकरवाल तबके के लोगों में जो लिटरेसी रेट है काफ़ी कम है।
और
उसके अलावा अलग बेसिक फैसिलिटीज़ की बात की जाए, ड्रिंकिंग वाटर हो, शेल्टर्स हो, उन सब में जब सर्वेज होते हैं तो मालूम चलता है कि इसमें बहुत सारे ट्राइब्स भी हैं। बकरवाल की अगर स्पेसिफिकली बात की जाए, जो अभी भी नोमैडिक है, जिनके पास आज भी शेल्टर्स नहीं है। और साथ ही में एक मेजर चीज़ है स्टिग्मा, जो आज भी इस कम्युनिटी के साथ जुड़ी हुई है, जो पिछले दिनों सामने भी आई जब आप ही की कम्युनिटी के किसी व्यक्ति ने जो कुछ काफ़ी कंट्रोवर्शियल बातें जो हैं वो ऑडियो में बोली थी, उसके बाद लेकिन माफ़ी भी मांगी, वो मसला डाई डाउन कर गया। लेकिन वो सिग्निफिकेंट इसलिए है क्योंकि मालूम ये चलता है कि स्टिग्मा आज भी उस कम्युनिटी के साथ जुड़ा हुआ है। मुझे बताएं, पहाड़ी कम्युनिटी के साथ क्या स्टिग्मा जुड़ा हुआ है? क्या कभी पहाड़ी कम्युनिटी का नाम किसी डेरोगेटरी टर्म में ऐसे यूज़ किया जाता है? क्या पहाड़ी कम्युनिटी की कोई हिस्टोरिकल ऐसी इंसिडेंट्स रहे हैं जिसमें वो ये डिस्क्राइब कर पाएँ कि हमारे साथ डिस्क्रिमिनेशन सिर्फ इस वजह से हुई है कि हम पहाड़ी हैं, इस वजह से नहीं कि हम दूर दराज इलाकों में रहते हैं, इस वजह से कि हमारी एथनिक ट्राइब जो है वो पहाड़ी है?
देखिए, आपने बात की कि जो एजुकेशनल सेक्टर है या बेसिक जितने भी सारे सर्वेज जम्मू कश्मीर में हुए हैं हुए हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो गुज्जर बकरवाल की कंडीशन है, जो गद्दी सिपिज़ की कंडीशन है जम्मू कश्मीर में, सेम कंडीशंस पहाड़ी की है। और जो आप कह रहे हैं कि लिटरेसी रेट, बिल्कुल सेम लिटरेसी रेट, इवन के मैं कहना चाहूँगा कि लो लिटरेसी रेट जो है वो पहाड़ी के अंडर है। गुज्जर बकरवाल्स को जबकि रिजर्वेशन मिली हुई है, उसके बाद ये कम्युनिटी बहुत ज़्यादा अपलिफ्ट हुई है। चाहे आप तीनों ऑर्गन्स आप गवर्नमेंट की बात करें, चाहे आप लेजिस्लेचर में करें, चाहे एग्जीक्यूटिव में करें, चाहे जुडिशरी में करें, ये तीनों ऑर्गन्स में एक अपलिफ्टेड कम्युनिटी है। ये सर्वेज कौन कर रहा है? आ, मुझे आज तक वो रेफरेंस नहीं मिला कि किस सर्वे में जो है ये बताया गया है कि पहाड़ी कम्युनिटी जो है वो ज़्यादा पढ़ी लिखी है जी गुज्जर बकरवाल से। और जहाँ तक आप बात उस आदमी व्यक्ति की कर रहे हैं जिन्होंने कोई डेरोगेटरी रिमार्क्स देखिए यूज़ किया है, हम कभी भी इस चीज़ को जो है वो अप्रिशिएट या हम इसको कभी भी एंटरटेन नहीं करते हैं। वो उन्होंने अपने एक इंडिविजुअल और पर्सनल लेवल पे जो है वो बात की गई होगी। कोई स्टिग्मा जो है वो किसी कम्युनिटी के साथ नहीं जुड़ा है। स्टिग्मा अगर कोई है तो वो बैकवर्डनेस है, स्टिग्मा अगर कोई है तो पॉवर्टी है, स्टिग्मा अगर कोई है तो मैं कहना चाहूँगा कि वो वहाँ के लोगों की गरीबी है, जो सेम कंडीशन जो है गुज्जर बकरवाल पहाड़ी और बाकी लोगों की है, वो स्टिग्मा है, और कोई स्टिग्मा जो है वो किसी कम्युनिटी के साथ नहीं।
पहाड़ी ट्राइब की अगर बात की जाए तो एक सवाल जो खड़ा किया जाता है जब भी ये रिजर्वेशन की बात आती है तो ये खड़ा होता है कि आप पहाड़ी को आइडेंटिफाई आखिर करेंगे कैसे?
क्या एंटायर रजौरी पुंछ में जितनी भी मेजॉरिटी पॉपुलेशन है वो सभी पहाड़ी है? अगर वो पहाड़ी है तो अर्स्टवाइल पुंछ जो पीओजेके के रेफ्यूजीज हैं, अभी जम्मू कश्मीर में रह रहे हैं, क्या वो भी पहाड़ी हैं? और उसके अलावा और कितने लोग हैं जो इस पहाड़ी की डेफिनेशन में आते हैं?
देखिए, मैंने आपको मैं बताता चलूँ कि जो पहाड़ी जम्मू कश्मीर के अंदर है, इसका एक डिस्टिंक्ट जो है वो एथनिक करेक्टर है, ठीक है, और लिंग्विस्टिक आइडेंटिटी है। अब कुछ लोग मुझे कह रहे थे कि जी लैंग्वेज के बेस पे जो है वो रिजर्वेशन नहीं होती। हम कभी भी लिंग्विस्टिक बेसिस पे रिजर्वेशन नहीं मांगते हैं, लेकिन हर एक ट्राइब जो है उसकी एक आइडेंटिटी होती है, उसकी एक लिंग्विस्टिक जो है वो एथनिसिटी होती है, उसी को पहाड़ी भी कंपराइज करते हैं। और मैं कहना चाहूँगा कि इससे पहले जो चार परसेंट हमें रिजर्वेशन दी गई है, उसमें जम्मू कश्मीर की सरकार ने Paharis को डिफाइन किया है और उसमें डेफिनेशन में लिखा गया है कि पहाड़ी क्लैन, ट्राइब और कम्युनिटी। अगर आप पढ़ेंगे कोई नोटिस तो वहाँ पर जहाँ Paharis की रिजर्वेशन की बात आएगी तो वहाँ पे आपको सीधा मिलेगा कि those who belongs to Pahari community, clan और ट्राइब। तो मुझे बताइए, जो ट्राइब वर्ड इंसर्ट किया गया है जम्मू कश्मीर सरकार के द्वारा, ये ऐसे आनन फानन तो किया नहीं गया, एक प्रॉपर लेजिस्लेशन आई है, उसके बाद कानून बना है। उसी तरीके से आ, मैंने आपको बताया कि एक जियोग्राफिकल एक्सटेंशन है पहाड़ियों की, एक एरिया है डिफाइंड जिसमें पहाड़ी जो है वो रहता है। आप रजौरी की बात करो, आप पुंछ की बात करो, मेजरली रजौरी पुंछ में रहते हैं और कुपवाड़ा और बारामूला के कुछ हैमलेट्स में जो है वो पहाड़ी रहते हैं। और आ, मैं बताना, आपने पीओजे के रेफ्यूजीज़ की बात की, देखिए पीओजे के के रेफ्यूजीज़ जो हैं, हमें उनका काफ़ी दुख है कि पार्टीशन के समय जो है उनको अपना होम, जो जहाँ पर वो रहते थे, जो इलाका था उसको छोड़कर जो है वो यहाँ पर माइग्रेट होना पड़ा। और आज भी वो हमारा पुंछ का बहुत सारा पहाड़ी क्षेत्र जो है वो पाकिस्तान की इलीगल ऑक्यूपेशन के अंडर है। और वो लोग जो हैं वो बेसिकली जम्मू वाली साइड या इन इलाकों में जो है वो माइग्रेट होकर रहने लग गए सिंस 1947। अब मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप लिंग्विस्टिक करेक्टर पे बात करेंगे तो सिर्फ लिंग्विस्टिक करेक्टर पे हम ट्राइब नहीं मांग रहे हैं। वो जम्मू में रहकर पहाड़ी बोलते हैं, बहुत अच्छी बात है। हम और हमारा कभी भी ये मोटिव नहीं है कि हम उनको ये कहें कि उनको कोई रिजर्वेशन ना मिले, लेकिन जो आइसोलेशन पहाड़ी रजौरी और पुंछ के अंदर जो है वो झेल रहा है, जो एजुकेशनली, सोशल और political बैकवर्डनेस पहाड़ी रजौरी पुंछ के अंदर झेल रहा है, वो जम्मू के अंदर जो है वो लो, वो लोग नहीं झेल रहे हैं। उनको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा
लेकिन अगर शेड्यूल्ड ट्राइब की बात की जाए तो एक ट्राइबल अगर जम्मू में रह रहा है, कश्मीर में रह रहा है, गुजरात में रह रहा है, कहीं और रह रहा है, जो वो उसकी जो आइडेंटिटी है वो आइडेंटिटी तो वही रहेगी, आइडेंटिटी तो बदलेगी नहीं। तो जो लोग अर्स्टवाइल पुंछ में रह रहे थे वो चाहे जम्मू में रहें, कश्मीर में रहें, गुजरात में रहें, बंगाल में रहें, रहेंगे तो वही।
देखिए, मैं आपकी इस बात से थोड़ा सा सहमत नहीं हूँ, क्योंकि आप देखेंगे कि जो गुज्जर हैं वो they are not only limited to the state of Jammu and Kashmir और Union Territory of Jammu and Kashmir. जो गुज्जर बिरादरी है वो इस देश के कई कोनों में रहती है, और हरियाणा के गुज्जरों को तो रिजर्वेशन नहीं है। जो भारत के बाकी कोनों में गुज्जर रहते हैं उनको तो रिजर्वेशन नहीं है। जम्मू कश्मीर के ही स्पेसिफिकली गुज्जर्स को रिजर्वेशन है, because they, जो इन लोगों को जो है वो एक नोमैडिक करेक्टर में थे, इनको रिजर्वेशन मिली है। उसी तरीके मैं कह रहा हूँ हम भी नोमैडिक करेक्टर में हैं, हमें रिजर्वेशन दो। रजौरी पुंछ के इलाके में, उड़ी टंगधार करनाह के इलाके के पहाड़ी दूर दराज क्षेत्रों में रहने वाला व्यक्ति जो विदाउट एनी कनेक्टिविटी जो वो वहाँ पर रह रहा है, कम्युनिकेशन लैग है, एजुकेशनल बैकवर्डनेस है, हायर एजुकेशन की अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, जो चीज़ें वो वहाँ पर फेस कर रहा है वो जम्मू में रहकर दूसरी कम्युनिटी फेस नहीं कर सकती। और जो व्यक्ति 1947 से जो है वहाँ से अगर माइग्रेट होकर आ जाता है तो वो जो जगह है वो उसका एक होमलैंड बन जाती है और वो बेसिक रेजिडेंट यहाँ का बन जाता है, इस डिस्ट्रिक्ट का बन जाता है। और बेसिकली पहाड़ीज़ की एक जियोग्राफिकल जो पोजीशन है, जो डिफाइंड है एडवाइजरी बोर्ड में भी और जो डिफाइंड है इस 4% रिजर्वेशन में भी, उसमें शायद वो लोग ना आते होंगे। वो सरकार ने तय करना है, अगर सरकार उनको डालती है हमें उनसे कोई परेशानी नहीं।
आखिर में यही कि ये कहा जा रहा है कि ये डिमांड Paharis की ST status की इस समय इसीलिए दोबारा से उजागर हुई है क्योंकि आने वाले समय में इलेक्शंस होने हैं, political रिजर्वेशन जो है वो एसटीज़ को मिल रही है, तो एक क्या कहते हैं एप्रीहेंशन ऐसी हो गई है कि भाई अब हम तो कभी ताकत में आ नहीं पाएंगे, तो इससे बेहतर है ST status हमें मिल जाए, उसी की डिमांड को मजबूत करें।
देखिए, मैं इस बात पे आपकी बात से सहमत हूँ बिल्कुल कि देखिए, इस देश के संविधान के अंदर आप पढ़ेंगे तो आर्टिकल 14 में पहला फंडामेंटल राइट जो है राइट टू इक्वालिटी है। और राइट टू इक्वालिटी के जब हम डीपर कंसेप्ट में जाएंगे तो वहाँ इक्विटी की बात आती है, इक्वालिटी फॉर इक्वल्स की बात आती है। आप पहाड़ी और गुज्जर अगर सेम कंडीशन में रह रहा है, पॉपुलेशन 60-40 के रेशो में है, और वहाँ पे आप एक कम्युनिटी को शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस देते हैं, दूसरी को नहीं देते, इससे बड़ी डिस्क्रिमिनेशन और इससे बड़ी फंडामेंटल राइट्स की जो ब्रीचमेंट है वो क्या हो सकती है? और एक आदमी जो है वो पावर शेयरिंग में, रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन में अपना हिस्सा हमेशा ढूंढता है। अगर आप सोशियोलॉजिकल एस्पेक्ट में बात करते हैं, एक मैन जो है वो पावर शेयरिंग में हमेशा अपना हिस्सा ढूंढता है। अब मुझे बात बताइए, एक जगह जहां पर पहाड़ियों की पॉपुलेशन 60% है, आप उनको इग्नोर कर कर अगर किसी दूसरी कम्युनिटी को इलेक्टोरल रोल्स में रिप्रेजेंटेशन देते हैं, तो मुझे बताइए जो उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हुई है, जो उनके साथ वहां पे इतनी बड़ी ज़्यादती हो रही है, क्या उसको आप ये गलत नहीं समझते हैं? Paharis को आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि इससे पहले जो जम्मू कश्मीर में लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन हुए, पंचायत के इलेक्शंस में जहां Paharis की पॉपुलेशन 70% भी थी, वहां पे भी most of the panchayats were reserved for scheduled tribe communities. BDCs की, की जो uh, सीटें थी वो most of the seats were reserved for scheduled tribe people in Rajouri and Poonch, and even our district development chairperson uh, seat has been reserved for scheduled tribe community, and Paharis uh, are having 60% ratio in population. So why this kind of discrimination जो है वो Paharis के साथ होती है? क्यों ना, क्या हमें अपने वोट देने का अधिकार नहीं है? क्या हमें इलेक्शन कंटेस्ट करने का अधिकार नहीं है? अगर if constitution of India जो है वो किसी भी प्रकार की डिस्क्रिमिनेशन, हम कहते हैं कि supreme law of the land जो है वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं करता है, तो मुझे बताइए कि फिर पहाड़ियों के साथ इतनी ज्यादती क्यों? हमें एक सैंडविच बना दिया गया है।
लेकिन वहीं पर ट्राइब की एक इम्पॉर्टेंट जो कैरेक्टरिस्टिक है वो ये भी है कि isolation from main stream society. वो अगर आप पढ़ेंगे तो ये भी है कि आइसोलेशन, आइसोलेटेड है मेन स्ट्रीम सोसाइटी से। तो जहां आप खुद ही कह रहे हैं कि यहाँ पर तो 60% पॉपुलेशन ही पहाड़ी की है, तो वहां पर तो मेन स्ट्रीम सोसाइटी को आप ही कंपोज कर रहे हैं, आप कहाँ से आइसोलेटेड हुए?
देखिए, 40 मैं, मैंने कहा 60-40 रेशो है। आप देखेंगे कि उतनी ही पॉपुलेशन किसी जगह में गुज्जर्स की भी है जितनी पहाड़ी की है। If they are enjoying perks and privileges under scheduled tribe status, so why not Paharis? अगर हम उसी जगह में रह रहे हैं, मेन स्ट्रीम का मतलब होता है if you are having better opportunities, educational opportunities, better avenue for like Jammu में अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे बेटर अपॉर्चुनिटीज हैं, इंडस्ट्रियल सेटअप है, एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा है, प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा है। वहाँ पर कहाँ है मेन स्ट्रीम सोसाइटी? ये है कि आपको वहाँ पर फैसिलिटी सारी मिल रही हैं, हमें वहाँ पर कम्युनिकेशन लैग है। हमारी एक तहसील खवास है, मैं वहाँ से आता हूँ, आप मुझे, मैं तहसील कोटरंका से आता हूँ, हमारे एडजॉइनिंग तहसील खवास है डिस्ट्रिक्ट रजौरी में। वो आज भी अगर एक एक दिन बारिश होती है वो 10 दिन के लिए जो है वो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से कट जाती है। क्या वो लोग जो वहां पे पहाड़ी रह रहे हैं, क्या वो लोग वो डिजर्व नहीं करते हैं शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस? मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर हमारे साथ रहने वाले व्यक्ति जो मेरे साथ पढ़ा, जो मेरे साथ बचपन से रहा, जिसकी same social educational condition same है, जो बैकवर्डनेस उसकी है वही मेरी है, अगर वो मेरे साथ सेम जो है हर चीज़ में सेम फीचर्स जो है वो शेयर कर रहा है, उसको रिजर्वेशन देना, हमें ना देना, ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। मैं आपको पहले भी कहा, हमें सैंडविच बना दिया गया है। आप इस साइड से बेल्ट से शुरू करिए, इंटरनेशनल बॉर्डर से एलओसी तक, पहाड़ी जो है वो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस में बार बार इनको कहता हूँ, लेकिन हमें इस तरफ से दोनों तरफ से जो है वो एक सैंडविच बना के बार बार दबाया जा रहा है।
एएलसी की रिजर्वेशन वो भी आपके पास है। बैकवर्डनेस की आपने बात की तो उसके लिए रिजर्व बैकवर्ड एरियाज है, उसमें भी रिजर्वेशन मिलती है। यहाँ पर अगर बैकवर्डनेस के बेसिस पर मांगेंगे तो फिर तो डोडा किश्तवाड़ के लोग बहुत नाराज़ हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ पर भी बैकवर्डनेस की कई सारी मिसालें आपको मिलेंगी। ऐसी तहसीलें ही नहीं, आपको ऐसे बड़े बड़े इलाके मिलेंगे जो कम्प्लीटली कट ऑफ हैं। अभी भी अगर आप बात करें वारवन की, मड़वा की, तो वो अभी भी कट ऑफ है। तो वो तो कहेंगे कि भाई हम हम तो किसी खाते में ही नहीं है, हमें तो पहाड़ी भी कंसिडर नहीं किया जाता।
देखिए, जो डोडा और किश्तवाड़ और रियासी के कुछ बेल्ट के अंदर जो लोग एक ट्राइबल ट्रेड शो करते हैं, उनको पहले से ही शेड्यूल्ड ट्राइब रिजर्वेशन है, जो गद्दीज़ और सिप्पीज़ हैं। और बाकी जो लोग बैकवर्ड एरिया में रहते हैं, उनको आरबीए है, ठीक है। उसी तरीके से जो आरबीए है, एएलसी है, ये कोई डिस्टिंग्विश नहीं है कि इसी कास्ट को मिलेगा। आरबीए जो है वो रेजिडेंट ऑफ बैकवर्ड एरिया है। बैकवर्ड एरिया में अगर कोई गुज्जर भाई रह रहा है, कोई गद्दी भाई रह रहा है, कोई सिप्पी भाई रह रहा है, वो भी बना सकता है। अगर एएलसी, मैं पहाड़ी हूँ, अगर मैं लाइन ऑफ कंट्रोल के पास है तो मैं बना रहा हूँ तो गुज्जर भी बना सकता है। इसमें कोई बार नहीं है, इसमें कोई बार नहीं है कि ये जो कम्युनिटी के स्पेसिफिकली एक कम्युनिटी की ही है। लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि अगर आज हमें 4% रिजर्वेशन भी दी है, उसके अंदर भी बार है, उसके अंदर 8 लाख का इनकम बार है। और जो लोग एसटी में आज हायर अप्स जो है वो पोजीशंस जो है वो उस पोजीशनों पे बैठे हुए हैं, उन लोगों के लिए कोई बार नहीं है। जो लोग लेविश बंगलोज में रह रहे हैं, उन लोगों के लिए कोई बार नहीं है। हमारे पहाड़ी तबके का जो बेचारा होमलेस, लैंडलेस पर्सन है, उसको जो है वो डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलती है। मेरा कहने का सिंपल सा ये मतलब है कि इस डिस्क्रिमिनेशन को जो है वो ख़त्म किया जाना चाहिए, इस डिस्क्रिमिनेशन को जो है वो इरेडिकेट करना चाहिए। और जो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, इक्वलिटी की बात करता है, इक्विटी की बात करता है, और आर्टिकल 341 के अंदर और शेड्यूल 5 में जो है वो पहाड़ी को डाला जाए और इसको शेड्यूल ट्राइब जल्द से जल्द घोषित किया जाए। हमारी 40 साल से जो है ये लॉन्ग पेंडिंग डिमांड रही है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने साफ तौर पर सुन लिया कि इनका एक तरफ ये भी कहना है कि गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी के साथ कोई स्टिग्मा जुड़ा हुआ नहीं है, एक एप्रीहेंशन political रिजर्वेशन के बाद ज़रूर आई है पहाड़ी कम्युनिटी में, जिस वजह से ये डिमांड दोबारा से ट्रिगर हुई है। लेकिन साथ ही में इन्होंने ये भी कहा कि एक लॉन्ग पेंडिंग डिमांड है कि पहाड़ी कम्युनिटी को ST status मिलना चाहिए।